आज मैं आप सबके लिए लाइँ फिर से एक टेस्टी सी रेसिपी जिसे खाकर बच्चे तो आपके दीवाने ही हो जाने वाले और अगर आप बच्चों को टिफिन देने की सोच रहे हैं क्योंकि स्कूल खुलने वाले तो फिर से भाई प्रॉब्लम चालू क्या टिफिन में क्या लेके जाएं तो यह प्रॉब्लम भी सॉल प्राथ कोई बना कर रख दीजी और बच्चों को यह इतना ज्यादा पसंद आने वाला है बच्चे क्या बड़े भी आपके घर कोई महमान आए तब भी उसको आप नाश्ते की सब कीजिए सबको बहुत पसंद आएगा हेलो को फ्रेंड्स मैं दिख्या वेलकम चुमाई चैनल इजी एंड टेस्टी तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं इसके लिए हम लेंगे सबसे पहले एक का गुम टंब्रीचर का उपर दूद आधा कप इसके अंदर हम ऑल डाल देंगे सरसों का तेल तिल का तेल और मुनफ किने डाल देंगे ब्लोन फोट कप के लगभग मिश्के अंदर कोट पाउडर ड़ाल देंगे एक टीशपून वाली रेसिपी इस अब को पसंत भी होता है इस तरह अच्छे से मिक्स कर देंगे और च्छनी से अच्छे से च्छान देंगे च्छानने से क्या होगा इसमें एयर इंकॉर्पोरेट हो जाएगी और हमारे जो मफिन्स बनेंगे ना चॉकलेट मफिन्स एक दम बिल्कुल तैलीदार बनकर तयार होगी और अभी मैं आपको दिखावी दूगी और बनेंगे इतने सारेन और सिर्फ एक कप मैदा से आप मान के चलिए टोटल 24 मफिन्स बनकर तयार हुए और 24 मफिन्स खरीदने के लिए आप सूची बजार में कम से कम परस्ते 15 रुपे का एक आएगा और उसमें भी इंग्रिडियेंट का पता नी इसमें हम अपनी मर्ज जो को मिक्स कर लिया एकदम पर्फेक्ट कंसिस्टेंसी है एक टीबल स्पून इसके अंदर डाल देंगे हम विनेगर अगर आप विनेगर जो है पसंद नहीं करते तो वैसे स्की श्मेल आती नहीं है लेकिन फिर भी अगर आप पसंद ना करें तो आधा चमच नीबु गरस ताकि बेकिंग पाउडर और बेकिंग सोडा एक्टिवेट हो जाए बस अच्छे से मिक्स करेंगे यह देखी कंसिस्टेंसी रिबन जैसी ना दूद एक्स्टा मिलाना पड़ा ना पानी अगर आप पर्फेक्ट नाप से बनाएंगे ना तो बिल्कुल यही वैटर आपका अगर तैयार हो इतनी देश जो अपम मेकर होता है ना मैंने उसको हलका सा गरम होने रख दिया गैस का फ्लेम बिलकुल लो रखना है और हलके से मखन से या और से ब्रेश कर दीजिए अब इसको हम 3-4 भरेंगे वैसे आपकी मर्जी आप फुल भर लीजिए फुल भरने से क् निकल आएंगे तो मैंने तो इनको 3-4 भर अब ये धीरे धीरे जो क्योंकि अपम पैन गरम भी हो रहा है तो ये धीरे धीरे नीचे से अपने आपी जो है रोस्टोना स्टार्ट हो लेकिन गैस का फ्लेम व्याद रखें बिलकुल लो बिलकुल लो अगर हाई किया तो ये अ सब को पसंद आए जादा से जादा जितनी भी आपकी फ्रेंड्स और रूलेटिग्स उनको शेयर कीजिए ताकि सब अपने पच्चों के लिए टेस्टी मफिन और हैल्दी घर में बना सके हां आप मकचीनी की जगे आप इसमें शुगर फ्री का इस्तेमाल या मिश्री का इ जाए और हमारी जोए बिल्कुल लावा केकी तरह बनकर तयार होना चाहिए था लेकिन हुआ नहीं उसका रीजन में बताती हम क्योंकि यह चॉकले डेरी मिलके है अगर आप मोडे का या कोई भी और को जो चॉकले वाला मांट होता है ना वो लेते तो बन जाता आराम से यह आपकी मर्जी है यह पूरी तरह सिख चुके अगर आप चाहें तो इसे दूसरी तरफ से पलेट के भी दो से तीन मिनट तक के लिए सेख सकते हैं वैसे जरूरत नहीं है अंदर तक बिल्कुल सॉफ्ट मफिन्स बनकर तयार है अब रेसिपी तो आपको पसंद आई गई सिर्फ 15 मिनट में इतने सारे इतने वड़िया कि आपने इमैजिन भी नहीं किया होगा और ना काटने का जंजट ना फ्रूस फ्रीज में स्टोर करने का जंजट अराम से तीन चाह दिन तक इसको बाहर ही आप स्टोर करके रख सकते हैं कोई प्रिजर्वेटिब एड़नी कि और बच्चों को खाने में बहुत टेस्टी भी लगने वाले हैं यह देखिए पहले मैंने एक बैच बना लिया फिर उसके बाद इसी में मैंने दूसरा बैच बनाया पर आप चॉकलेट तो ही खतम चार-पांच पीस ही बच्चे हैं तो इत क्योंकि बच्चे तो आपको पत इस बनकर तैयार हूए बहुत सारे मफिन हैं सिर्फ एक कब मैदा से तो जल्डी से चैनल को लाइफ शवर सब्सक्राइब कीजिए मैं बार बार आपको बोलती रहती हूं और आप सब्सक्राइब करते हैं नहीं देखते हूं तो प्लीज लाइक भी करो और कमेंट भी करो और टेस्टी वनी है एक बार अगर आप इसे अपने घर में ट्राई करेंगे न यह लोग गिरी गया यह तो लगता है मेरी नजर कई किरा हुगा मन कर रहे हैं फटा फट से खालो पर चलो कोई नी पहले आप रेस्पी देख लो उसकी बार मैं तो चली खाने तो चलिए फिर मि लेंगे बाइ नई रेस्पी में प्लीज ब्रेस्टी में में